Hey guys, I'm Vasudev और आप देख रहे हैं Mix With Vasudev. तो ये है lecture number 10 Master Ableton Live in 30 Days का, जिसके अंदर हम लोग सैम्पलिंग की बात करेंगे और ये समझेंगे कि जो Ableton Live का सैम्पलर है उसको किस तरह से यूज किया जाता है। So let's begin. तो उसके लिए सबसे पहले मेरे को एक सैम्पलर प्लगइन चाहिए यहाँ पे। सो हम लोग इंस्ट्रूमेंट्स पे जाएंगे और यहाँ पे जो हमारा सैम्पलर है इसको ड्रैग एंड ड्रॉप कर देंगे यहाँ पे। और जैसे कि आप लोग देख सकते हैं सैम्पलर की विंडो नीचे विजिबल है एंड इसी के साथ साथ सैम्पलर का एक नया ट्रैक बना गया है यहाँ पे। और यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं ये बोल रहे हैं ड्रॉप सैंपल्स है। सो बेसिकली आपको एक सैंपल ड्रॉप करना है इसके अंदर एंड सैम्पलर का एक अलग से ट्रैक क्यों बना है, क्योंकि सैम्पलिंग को देखने का एक सबसे आसान तरीका ये है कि आप किसी भी एक लाइव साउंड को एक इंस्ट्रूमेंट में कन्वर्ट कर रहे हैं। से फॉर एग्जाम्पल एक ग्लास की आवाज हो गई, एक ठक की आवाज हो गई, आप इसको एक इंस्ट्रूमेंट में अगर कन्वर्ट कर रहे हैं तो that process is called sampling. तो उसके लिए एक काम करते हैं, एक कोई भी रैंडम सा ऑडियो सैंपल रिकॉर्ड कर लेते हैं। सो उसके लिए I will hit the record button और मैं कुछ भी बोल दूंगा, कुछ भी एक सस्टेन नोट लूंगा। तारा, क्या बात है। तो हमने कुछ एक रैंडम सा यहाँ पे सैंपल ले लिया है। तो इसके आगे पीछे की ऑडियो को मैं डिलीट कर देता हूँ एंड इसको हम लोग slight fade in fade out दे देते हैं, थोड़ा सा क्लीन कर देते हैं, एक छोटा सा ओसीडी है, सो ये भी ज़रूरी है। तारा, ऑल राइट, इसकी वॉल्यूम थोड़ी सी कम कर देते हैं। तारा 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 तारा, क्या बात है। तो अब देखते हैं कि इसकी मदद से कैसे हम एक मजेदार इंस्ट्रूमेंट साउंड बना सकते हैं। सो अब यहाँ पे हम लोग क्या करेंगे, इस सैंपल को उठा के ड्रैग एंड ड्रॉप कर देते हैं सैम्पलर में। All right, so as you can see यहाँ पे सैम्पलर में हमारी ऑडियो फाइल लोड हो गई है। तो सबसे पहले हम सैंपल कर देते हैं एक सेक्शन को, एक छोटे से पार्ट को जिसको हम एक इंस्ट्रूमेंट बनाना चाहते हैं। तो उसके लिए बाउंड्री थोड़ी सी छोटी कर देते हैं। सो एक बार सुन के देखते हैं। तो उसके लिए मैं अपने मिडी पे कोई भी नोट बजाऊंगा। क्या बात है। थोड़ा सा सस्टेन सैंपल ले लेते हैं। लेट्स टेक दिस पार्ट, जो हमारा बाद का सेक्शन है, इसको एक बार ले लेते हैं। क्या बात है। सो, कहीं ना कहीं हमारा एक इंस्ट्रूमेंट बन रहा है। तो सबसे पहले लेफ्ट हैंड साइड से शुरू करते हैं। सिंपल है, रिवर्स लिखा है जो कि ऑफ है, रिवर्स ऑन करेंगे तो ये सैंपल उल्टा प्ले होगा। क्या बात है, एक इंटरेस्टिंग इफेक्ट है। इनकेस आपको वो पसंद आ रहा है आप उसको यूज कर सकते हैं। स्नैप ऑन कर देंगे। स्नैप एक्चुअली क्या करता है, अगर आप ध्यान से देखें, इसको हम लोग थोड़ा सा जूम इन करके देखें तो जब स्नैप ऑफ था तो आपको दिख रहा है कहीं ना कहीं वेवफॉर्म के बीच में ये जो पार्टीशन है, ये पार्टीशन वहां पे लाई करता है, जिस वजह से क्या होता है, जब भी वेवफॉर्म के बीच में कोई भी कट लगाया जाए तो there is a high chance आपके ऑडियो में क्लिक्स, पॉप्स इंट्रोड्यूस हो जाए, आर्टिफैक्ट्स इंट्रोड्यूस हो जाए। तो स्नैप ऑन करने से क्या होता है, ये अपने आप एक ऐसा पॉइंट ढूंढता है जहाँ पे आपके पॉप्स इंट्रोड्यूस ना हो। So that doesn't really change your sound, ये आपकी साउंड को चेंज नहीं करता बल्कि एक्चुअली आपको बचाता है वो पॉप्स इंट्रोड्यूस होने से।
उसके बाद ये हमारा सैंपल है, नीचे आप लोग देख सकते हैं रूट नोट लिखा है, तो आप ये भी देख सकते हैं कि किस रूट पे आपको ये सैंपल चाहिए। से फॉर एग्जांपल अगर इसको हम चेंज कर दें, मैं कीबोर्ड पे एक ही नोट प्ले कर रहा हूँ and as you can see यहाँ पे उसका रूट चेंज हो रहा है, तो डेफिनेटली उसकी पिच भी चेंज हो रही है। एंड यहाँ पे मैं कॉन्स्टेंटली अगर कीबोर्ड की बात बताऊं तो यहाँ पे मैं ई नोट ही प्ले कर रहा हूँ सारे केसेस में। लेकिन यहाँ पे एक छोटा सा ट्विस्ट आता है, इवन दो मैं ई नोट प्ले कर रहा हूँ आपको दिख रहा है पिच कॉन्स्टेंटली चेंज हो रहा है जैसे मैं रूट नोट चेंज कर रहा हूँ, तो उससे हमें कहीं ना कहीं ये कंफ्यूजन हमेशा रहेगी कि हमारा ये जो सैंपल है ये एक्चुअली किस की पे है। तो उसको पता लगाने के लिए हम क्या करेंगे, यहाँ पे रूट को सी ही रहने देंगे। तो कीबोर्ड पे जो मैं सी नोट बजाऊंगा तो that is my original voice, that is my original sample. और उसका अगर की हमें फाइंड आउट करना है तो उसके लिए हम लोग यहाँ पे एक ट्यूनर डाल देंगे। सो ऑडियो इफेक्ट्स में यूटिलिटी में हमें ट्यूनर मिल गया, तो ट्यूनर को हम लोग पुट कर देंगे सैम्पलर ट्रैक के आगे। एंड अब सी नोट को बजा के देखते हैं। So actually it's tending towards the G note, यानी कहीं ना कहीं जो मैंने रिकॉर्ड किया है वो सैंपल जी नोट पे है, जो सेकंड हाफ वाला पार्ट है। सो हम लोग यहाँ पे रूट अगर जी सेट कर दें तो वो एक्चुअली परफेक्ट साउंड करेगा। Now I am actually playing the G note अपने मिडी पे और आपको वो ओरिजिनल सैंपल सुनाई दे रहा है। अब यहाँ पे थोड़ा बहुत आपको दिख रहा होगा कि पिच परफेक्ट नहीं है, क्योंकि जाहिर सी बात है मैंने नेचुरली यहाँ पे रिकॉर्ड किया है एंड हमारी जो आवाज़ है उस पर ऑटो ट्यून नहीं लगा होता। तो यहाँ पे आपको दिख रहा है कि वो नोट थोड़ा सा फ्लैट है, तो उसको इनकेस अगर आप शार्प करना चाहते हैं तो आप डी ट्यून फंक्शन का यूज़ करेंगे, इसको थोड़ा सा हम बढ़ा देंगे। क्या बात है, एक गिटार को जैसे ट्यून करते हैं वैसे ही हमने मेरे वोकल सैंपल को ट्यून कर दिया है। तो अब आप कोई भी नोट प्ले करें एक्चुअली अपने मिडी पे तो ये सारा ऑलमोस्ट पिच परफेक्ट प्ले होगा। इसके बाद स्केल 100% या उसके बाद वॉल्यूम, वॉल्यूम आप डिसाइड कर सकते हैं। पैनिंग, पैनिंग कितना लेफ्ट राइट सेंटर करना चाहते हैं। इस वक्त सी पे है मतलब सेंटर पे है। सैंपल स्टार्ट, सैंपल एंड, यानी कि सैंपल स्टार्ट पोजीशन और एंड पोजीशन इससे आप ऑल्टर कर सकते हैं। अगर हम इसको चेंज करके देखें तो इससे एज यू कैन सी मेरा जो सैंपल का स्टार्ट और एंड है दैट इज एक्चुअली चेंजिंग. उसके बाद यहाँ पे कुछ सस्टेन मोड्स हैं। सो बिफोर इवन मैं इसकी डेफिनेशन बताऊं, इसको डिस्क्राइब करूं, आपको सुन के ही पता चल जाएगा कि ये क्या करते हैं एग्जैक्टली। सबसे पहले तो हमारा डिफॉल्ट जो मोड सेट हुआ हुआ है वो यहाँ पे सेट हुआ हुआ है। अगर मैं कोई भी नोट प्ले करूँ सो हमें कुछ इस तरह की साउंड आ रही है एंड जैसे ही हम लोग सस्टेन मोड चेंज करें ये कॉन्स्टेंटली एक लूप प्ले कर रहा है। सो वो लूप आप लोग यहाँ से डिसाइड कर सकते हैं कि आपको किस पार्ट को लूप पे प्ले करना है। तो अगेन मैं सेम ही चीज़ सिलेक्ट कर लूंगा जो हमने सैंपल में की थी। तो इससे क्या है कि अगर मैंने एक नोट मिडी पे प्रेस करे रखा है या फिर इवन मैं अपने कीबोर्ड का यूज कर रहा हूँ तो वो कॉन्स्टेंटली उसी ऑडियो के पार्ट को लूप पे प्ले करेगा। एंड लास्ट वाला जो सस्टेन का मोड है ये थोड़ा सा इंटरेस्टिंग है। ये क्या करता है ध्यान से ऑब्जर्व कीजिए।
सो, अगर आप ध्यान दें तो एक्चुअली वो बैक एंड फोर्थ प्ले कर रहा है सैंपल, यानी जैसे ही सैंपल एंड हो रहा है तो उसको रिवर्स में प्ले कर रहा है। तो सस्टेन मोड को डिफॉल्ट पे सेट कर लेते हैं। अब बात करते हैं रिलीज की। तो रिलीज जैसे कि आप देख सकते हैं ऑफ पे है, कोई रिलीज नहीं है हमारे सैंपल में। जैसे ही हम लोग मोड चेंज करते हैं कुछ भी फर्क नहीं पड़ रहा। क्यों? क्योंकि उसके लिए आपके सैंपल में सबसे पहले रिलीज होना जरूरी है। एंड वो आप एक्चुअली यहाँ से भी ऑल्टर कर सकते हैं। जो आप ग्लोबल फंक्शंस देख रहे हैं यहाँ से you can actually alter the release time, और यहाँ पे जो आपके रिलीज मोड्स हैं इनको आप ट्राई आउट कर सकते हैं। तो इसको आप लोग एक तरह से होमवर्क की तरह ले सकते हैं, और इनकेस अगर कहीं पे कंफ्यूजन हो, डाउट आए तो मेरे को बताइएगा, इसको मैं डिस्कस कर लूंगा। उसके बाद again loop start, release loop, loop end, वही सेम फंक्शंस हैं। क्रॉस फेड किस तरह से यूज होता है, क्रॉस फेड को एक बार देख लेते हैं। सो क्रॉस फेड को समझने के लिए यहाँ पे सबसे पहले जो हमारा सस्टेन मोड है उसको नंबर थ्री पे ले जाते हैं, because we need those pops. हमें चाहिए कि कुछ आर्टिफैक्ट्स जनरेट हो हमारी ऑडियो में। तो जैसे कि आप लोग सुन सकते हैं थोड़ी सी बॉदरिंग साउंड्स हैं जो रिपीट हो रही हैं। तो उसके लिए मैं यहाँ पे क्या करूँगा, सबसे पहले बाउंड्री को इंक्रीज कर देंगे जो हमारा रीजन है, सच दैट कि हमें वो पॉप सुनाई दे। Correct. So as you can listen to it, हमें पॉप सुनाई दे रहे हैं ऑडियो में। और जैसे ही मैं यहाँ पे क्रॉस फेड को इंक्रीज करूंगा, so this was the original audio after. क्या बात है, सैंपल आर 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 की तरह बन गया है। सो, जैसे कि आप लोगों ने देखा, क्रॉस फेड ने कहीं ना कहीं स्मूथ कर दिया आपके एंडिंग्स और स्टार्टिंग्स, जिस वजह से दोनों सैंपल्स आपस में ब्लेंड हो गए, दोनों सैंपल्स इस तरह से मर्ज हो गए कि आपके जो पॉप्स और क्लिक्स जनरेट हो रहे थे ऑडियो में अब वो गायब हो गए। इसी के साथ अगेन डीट्यून है आपका। उसके बाद यहाँ पे इंटरपोल जो लिखा है, जैसे ही मैं इस पे क्लिक करूंगा आपको दिखाई दे रहा होगा ये एक्चुअली इंटरपोलेशन है। वो किस काम में आता है, नॉर्मल, गुड, बेस्ट, एक तरह से एक क्वालिटी है। अगर आप बेस्ट सिलेक्ट करेंगे तो ये सीपीयू एक्सटेंसिव हो जाएगा, सीपीयू पे काफी ज्यादा लोड देगा। एंड ऐसे ही नीचे जो रैम बटन है इसको हम लोग तब क्लिक करते हैं जब आपको लग रहा है कि कहीं ना कहीं आपका सैंपल ढंग से प्ले नहीं हो रहा है, क्लिक्स और पॉप सुनाई दे रही हैं सीपीयू की वजह से। तो उस केस में जैसे आप इसको एनेबल करते हैं तो जो आपके सिस्टम पे लोड है वो थोड़ा सा लाइट हो जाता है। उसके अलावा आपके सैम्पलर में थोड़े बहुत और फंक्शंस हैं, जैसे कि पिच ऑसिलेटर हो गया, मॉड्यूलेशन हो गया। तो I want you guys to explore it, थोड़ा सा अपने एंड से एक्सप्लोर कीजिए। और इनकेस अगर कहीं पे भी डाउट आता है, अगर दिक्कत आती है समझने में, तो मुझे बताना, मैं इस पे एक और पार्ट बना दूंगा जिसमें मैं इनकी डिटेल में बात करूंगा। तो तब तक के लिए मिलते हैं अगले लेक्चर में।